Hello everyone, welcome to my YouTube channel englishliteraturzone। आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक है the blood knot, जो कि athol fugard की काफी फेमस प्ले है। तो हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अगर आप लोग के सिलेबस का है, आपके लिए हेल्पफुल होती है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन लिख रखे हैं। इंट्रोडक्शन में है the play the blood knot is written during South Africa's apartheid era. Play जो है the blood knot, उसको साउथ अफ्रीका के अपार्थाइड एरा के टाइम लिखा गया है। Of institutionalised racism and segregation. जिस टाइम क्या हुआ ना, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड it means क्या हुआ, स्टेब्लिश किया गया रेसिज्म। रेसिज्म it means जातीय या रंग के आधार पर जो भेदभाव किया जाता था, एंड सेग्रीगेशन में मीन्स भी वही होता है, अलग किया जाता था। तो उसी दौरान इस प्ले को लिखा गया। Apartheid was a system. Apartheid जो है एक सिस्टम है for keeping whites and non whites people separated. White it means उजले और नन वाइट्स मतलब काले। उजले और काले लोगों को अलग अलग रखने का एक सिस्टम था apartheid. That was used in South Africa, जिसका कि यूज किया गया साउथ अफ्रीका में फ्रॉम 1948 से टू 1994 तक। ठीक है, मतलब यहाँ ये भी ध्यान रखिएगा कि ये जो अपार्थाइड एरा है ना, वो 1948 से शुरू होता है और 1994 में खत्म हो जाता है साउथ अफ्रीका में। It was also known as racial segregation, इसको रेशियल सेग्रीगेशन के नाम से भी जाना जाता था। The blood knot is written by the greatest South African playwright Athol Fugard. जो blood knot है उसको greatest South African playwright it means नाटककार athol fugard के द्वारा लिखा गया है। It is story of two half brothers. यह जो कहानी है दो हाफ ब्रदर्स यानी दो सौतेले भाई की कहानी है। Who shares the same mother, जिनकी की माँ सेम थी, बट ए डिफरेंट फादर, लेकिन जो दोनों के पिता हैं वो अलग अलग थे। It was written in the early nineteen sixties. इसको जो लिखा गया है अर्ली नाइनटीन सिक्सटीज में लिखा गया है, मतलब यही अपार्थाइड एरा के टाइम लिखा गया है। एंड फर्स्ट परफॉर्म्ड इन 1961, पहली बार परफॉर्म किया गया था 1961 में। But after the first performance, लेकिन पहले परफॉर्मेंस के बाद South African government banned it. South African government क्या की ना, इसको बैन कर दी। क्यों? क्योंकि क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें साउथ अफ्रीकन में जो गलत हो रहा था उस चीज को दिखाया गया था, इस वजह से गवर्नमेंट इसको बैन कर दी। थ्रू this play, इस प्ले के जरिए Fugard shows his hatred. Fugard जो है अपना हेट्रेड it means घृणा दिखाते हैं, डिससेटिस्फैक्शन दिखाते हैं विद the world, world के साथ, in which whites were segregated from non whites, मतलब जिसमें गोरे काले लोगों को अलग अलग रखा जाता है, दोनों के बीच में अंतर किया जाता है, तो उस वर्ल्ड के प्रति है ना फुगार्ड जो है अपना डिससेटिस्फैक्शन दिखाते हैं, हेट्रेड दिखाते हैं इस प्ले के जरिए। अब आगे अबाउट athol fugard के बारे में पढ़ लेते हैं। Athol Fugard is a South African novelist, actor and director, widely regarded है, जो कि प्रमुखतः मेनली जाने जाते हैं South Africa's greatest playwright, South Africa के महान प्लेराइट नाटककार के रूप में। He has written more than thirty plays, मतलब थर्टी से भी ज्यादा प्लेज लिख रखे हैं। ही गेन्ड इंटरनेशनल अटेंशन, और इनको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अटेंशन मिला From a play called the blood knot, मतलब जो हम लोग का प्रेजेंट प्ले है the blood knot, इसी प्ले से ना athol fugard को इंटरनेशनल अटेंशन मिला, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोग जानने लगे। He often writes on the subject of South Africa apartheid. पहले ही बताएं कि मोस्टली ना साउथ अफ्रीका में जो अपार्थाइड जो इशू था, सब्जेक्ट था, विषय था, उस पर मेनली लिखते थे। His play include, उनके प्ले में शामिल है valley song, the road of Mecca, my children my Africa, the island, hello and goodbye and master Harold and the boys. ये सारा उनका फेमस वर्क है। His plays have won the Tony award, उनके प्ले को मिला है Tony award, New York drama critics circle award भी मिला है एंड मैनी मोर्स, और भी ढेर सारा अवार्ड मिला है। इवन टुडे, यहाँ तक आज भी, ही पेन्स इंसाइटफुल प्लेस, वो काफी इंसाइटफुल प्लेस मतलब अपने अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग काफी अच्छा अच्छा प्लेस लिखते हैं। एड्रेसिंग मॉडर्न इनइक्वालिटी, जिसमें कि वो ना आधुनिक समय में जो इनइक्वालिटी चल रही है, जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है, तो उस चीज पे अभी भी ये प्ले लिखते हैं। अब आगे है multi raciality in blood knot. Blood knot में जो मल्टी रैशियलिटी है उसके बारे में पढ़ेंगे। The play the blood knot is against the system of apartheid, जो प्ले है वो एक सिस्टम अपार्थाइड के अगेंस्ट लिखा गया है एंड रेशियल सेग्रीगेशन के against in South Africa, South Africa के। इवन आफ्टर इंडिपेंडेंस, मतलब यहाँ तक कि इंडिपेंडेंस के बाद भी इन 1948, 1948 में इंडिपेंडेंस मिल गया, उसके बाद भी द ऑल वाइट्स गवर्नमेंट जो है continue to enforce the system of segregation, मतलब इंडिपेंडेंस के बाद इस सिस्टम को खत्म करना था, लेकिन है ना व्हाइट गवर्नमेंट जो क्या की इंडिपेंडेंस के बाद भी इसको इन्फोर्स, it means लागू कर रखी थी। The majority of South African, जो मेजोरिटी थी मतलब ज्यादातर लोग जो साउथ अफ्रीका के थे, who were forced to live in area separate from the white, जिनको कि फोर्स किया गया, मतलब मेजोरिटी जो थी ना वहाँ काले लोग ज्यादा रहते थे, तो उनको क्या फोर्स किया गया कि वो एक सेपरेट एरिया, एक अलग एरिया में रहे उजले लोगों से, and use separate public facilities, और उनके लिए अलग पब्लिक फैसिलिटीज भी बनाई गई थी। मतलब गवर्नमेंट जो है ना गोरे लोगों के लिए अलग रूल बनाती थी और काले लोगों के लिए अलग रूल बनाती थी। पास लॉज रिक्वायर्ड, पास लॉ जरूरी था नॉन व्हाइट्स के लिए, मतलब काले लोगों के लिए, to carry documents authorising their presence in restricted areas, मतलब कोई रेस्ट्रिक्टेड एरिया, जिस एरिया में काले लोगों को जाना मना है ना, उस एरिया में अगर काले लोगों को जाना है तो उसके पास पास लॉ होना चाहिए। 80% कंट्रीज लैंड, मतलब 80% जो मतलब पूरे कंट्री का लैंड था, जमीन था, फॉर द व्हाइट माइनॉरिटी, वो व्हाइट माइनॉरिटी के लिए था, मतलब उजले लोगों के लिए था, मतलब ज्यादा संख्या है काले लोगों के की, लेकिन जो जमीन ज्यादा है वो उजले लोगों के पास था। एडिशनली इसके अतिरिक्त the population registration act of 1950, 1950 में जो पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन एक्ट आया, classified all South African by race, ये भी है ना रेस के आधार पर, नस्ल के आधार पर, जाति के आधार पर साउथ अफ्रीकन को अलग अलग भाग में बांटा, बांट दिया। जैसे कि बंटू ब्लैक अफ्रीकन को और माना गया, कलर्ड में रखा गया, मिक्स्ड रेस मतलब इसमें उजला काला दोनों तरह का आदमी रहता था, व्हाइट माना गया एक, और एक एशियन जो कि इंडियन और पाकिस्तानी उस टोन में आते थे। आगे इन सम केसेस, कुछ केसेस में parents classified as white, parents तो व्हाइट में आ जाते थे, and their children classify as coloured, और उसके चिल्ड्रन कलर्ड में आ जाते थे, ठीक है। और as we find in the play, और जैसे कि हम लोग इस प्ले में देखते हैं, the two brothers fall into different categories की इस प्ले में भी क्या होता है ना, दो ब्रदर्स हैं, दोनों अलग अलग कैटेगरीज में आ जाते हैं, डिस्पाइट their blood knot, अपने मतलब blood knot मतलब खून का रिश्ता होने के बावजूद दोनों भाई अलग अलग कैटेगरी में आ जाते हैं। It speaks of a tangled relationship, या मतलब बताता है टेंगल्ड it means उलझे हुए रिलेशनशिप के बारे में, ऑफ the two brothers, दो भाइयों के, मतलब दो भाइयों का उलझा हुआ रिलेशनशिप दिखाया गया है मेनली इस प्ले में। इन नाइनटीन सिक्सटीज, 1960 में साउथ अफ्रीकन पुलिस जो है opened fire on a group of black protester. Black protester मतलब जो काले लोग जो विद्रोह कर रहे थे, जो उनके साथ गलत हो रहा था, तो उसके लिए जो विद्रोह कर रहे थे, तो उस पर ना क्या की ना साउथ अफ्रीकन पुलिस मतलब ओपेंड फायर, बिना वार्निंग किए फायर करवा दी। किलिंग 69 ऑफ देम, और उस ओपन फायर में 69 लोग मारे गए। This event is the beginning of the ongoing struggle, ये इवेंट जो ये घटना थी वो बिगिनिंग था, शुरुआत था चल रहे स्ट्रगल का, जो संघर्ष चल रहा था, of South African black for equality, मतलब साउथ अफ्रीकन के जो काले लोग थे उनका जो इक्वालिटी के लिए स्ट्रगल चल रहा था, तो ये घटना 69 लोगों का मारा जाना, ये तो शुरुआत थी बस उस चीज का। In the web of violence, इस वायलेंस के वेब में, लहर में, इस हिंसा के लहर में, between police and black protester, जो कि ब्लैक काले विद्रोहियों और पुलिस के बीच थी, more than 2000 people have been killed, मतलब 2000 से ज्यादा लोग भी मारे गए इस मतलब प्रोटेस्ट के दौरान। लिविंग इन सच कंडीशन, ऐसे कंडीशन में रहते हुए Athol Fugard certainly has been touched, Athol Fugard जो है ना काफी ज्यादा टच्ड हुए, प्रभावित हुए by the racial issue which are at root of this death, मतलब इस जो रेशियल इशू था, जो ये नस्ल के आधार पर मतलब एक मुद्दा बना के जो लड़ाई किया जा रहा था, तो उस सारे मौत का, जितने भी लोगों की मृत्यु हुई 2000 लोगों की, उन सारे लोगों के मौत का जो रूट कारण था, रूट रीजन था मेन, तो वो यही था, रेशियल इशू था। तो इस वजह से ना मतलब काफी प्रभाव पड़ा ऑथर पे, एथॉल फुगर्ड पे, इन सब चीजों का। The blood knot shows his concern, जो प्ले है हम लोग का blood knot हुआ, उनके कंसर्न, it means उनकी चिंता को दिखाता है toward the system of racial segregation, racial segregation system के को लेके, ठीक है। अब अबाउट the title, title के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। The title of the blood knot is apt and appropriate, जो टाइटल है blood knot का वो बिल्कुल सही है, उचित है। इन द प्ले, प्ले में both the brother have different skin tone, दोनों भाई का अलग अलग स्किन टोन है, मतलब एक गोरा है तो एक काला है। One is white and another is dark tone, एक उजला है तो एक काला है। Both have different rights given by the African government, तो दोनों के लिए अफ्रीकन गवर्नमेंट के द्वारा अलग अलग रूल भी बनाया गया था। According to racism segregation, racism segregation के अकॉर्डिंग the fact that, और यह तथ्य कि blood is thicker than water, कि ब्लड जो होता है वो गाढ़ा होता है पानी से, इज एग्जाम्पलीफाइड, वह मतलब उदाहरण के रूप में देखने को मिलता है इन their मैनिफेस्टेशन ऑफ लव, जिस तरह से उन दोनों के बीच मतलब एक तरह से प्यार देखने को मिलता है, तो उस प्यार में हम लोग को वो उदाहरण देखने को मिलता है। And concern for each other, और जिस तरह से वो एक दूसरे का चिंता करते हैं, तो ये हम लोग को उदाहरण देखने को मिलता है कि, कि जो बोला गया कि ब्लड थिकर होता है वाटर से, तो उसका एक उदाहरण है ये चीज। अब आगे है themes of the play. Play के थीम की बात करते हैं। सबसे पहले है race. Athol Fugard wrote this play as a protest against the injustice of racism. Athol Fugard खुद इस प्ले को लिखते हैं उस इनजस्टिस, अन्याय के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करने के लिए, रेसिज्म के against. Both the main character of the play, play के जो दोनों मेन कैरेक्टर हैं Zachariah and Morris are saddened, वो दोनों उदास हैं बाय the insults, उन इंसल्ट से, इंजरी से एंड इनह्यूमैनिटी, it means अमानवता से, they have to face in their life, जो उन लोग को अपने लाइफ में फेस करना पड़ा है। अब आगे आइडेंटिटी, पहचान। Morris being a black man in white skin speaks of doubleness of racial identity. Morris जो है वो क्या है ना, एक काला आदमी है व्हाइट स्किन के अंदर, गोरा है बट फिर भी ये गोरा आदमी के साथ जाके नहीं रहता है, मतलब काले लोगों के साथ ही रहता है। Morris can pass off as a white man, Morris जो है पास हो सकता है एक व्हाइट मैन के रूप में, but he was trapped between his skin colour and his blood ties, लेकिन वो फंसा हुआ है, बंधा हुआ है अपने स्किन कलर और अपने मतलब खून का जो बंधन है, ब्लड का जो रक्त संबंध होता है, तो उन दोनों के बीच में ये फंसा हुआ है मॉरिस। अब आगे है पॉवर्टी, गरीबी भी इस प्ले का विषय है। The playwright highlights the pitiable condition of the blacks. Playwright जो नाटककार है वो ब्लैक काले लोगों के पिटिबल दयनीय कंडीशन को दिखाते हैं। बाय पोर्ट्रेइंग देयर सराउंडिंग्स, उनके सराउंडिंग्स को पोर्ट्रे चित्रित करके, सराउंडिंग्स यानी उनके आसपास के वातावरण को, एंड देयर होम और उनके होम को पोर्ट्रे करके। एज ए लेबरर, एक मजदूर के रूप में, Zachariah lives in one room in a town, town के एक रूम में रहता है, आउटसाइड पोर्ट एलिजाबेथ, कहाँ रहता है? पोर्ट एलिजाबेथ में रहता है। Morris hopes to extricate themselves, Morris को ऐसी आशा है कि वह खुद को छुड़ा पाएगा, फ्री कर पाएगा फ्रॉम this grinding poverty, इस ग्रिंडिंग it means कभी नहीं खत्म होने वाली गरीबी से, एंड स्लेवरी से, and dreams of having sing a farm on their own, और ये सपना देखता है कि उसका खुद का एक फार्म होगा एक दिन, मॉरिस ऐसा सपना देखता है। बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण, दुर्भाग्यवश, at the end of the play, play के एंड में, having spent all their savings on clothes, मतलब सारा पैसा जो है ये लोग अपना सारा सेविंग्स जो है खर्च कर देता है कपड़ों पे एंड अदर थिंग्स और दूसरे चीजों पे, they are left in a worst condition, ये लोग पूरे मतलब वर्स्ट मीन्स घटिया कंडीशन में बचते हैं, of having nothing but each other, मतलब दोनों के पास कुछ नहीं बचा पैसे के नाम पे, लेकिन दोनों के पास अभी भी एक दूसरे का साथ है, दोनों भाई एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ते हैं एंड में भी। अब आगे ब्रदरहुड, भाईचारा भी इस प्ले का विषय है। From the beginning of the play, play के स्टार्टिंग से ही वी फाइंड, हम लोग पाते हैं कि Morris to be bound to his brother Zachariah, Morris को बंधा देखते हैं, मॉरिस जो है बंधा रहता है अपने ब्रदर जैकरिया से। द फैक्ट that, और ये तथ्य हम ये लाइन दोबारा यूज किए क्योंकि ब्रदरहुड में भी ये लाइन लिखा जा सकता था कि ये जो फैक्ट है, तथ्य है कि ब्लड जो है थिकर होता है, गाढ़ा होता है वाटर से, उसका उदाहरण देखने को मिलता है। Their manifestation of love, जब उन लोग, वो लोग एक दूसरे के लिए प्यार जाहिर करते हैं, and care and concern for each other, और एक दूसरे के लिए केयर और कंसर्न दिखाते हैं, ठीक है। अब आगे है प्ले एनालिसिस। प्ले के बारे में पढ़ लेते हैं, प्ले के स्टोरी को देख लेते हैं। The play has only two characters, play में सिर्फ दो कैरेक्टर हैं, half brothers Morris and Zachariah, मतलब दो सौतेले भाई हैं मॉरिस और Zachariah. Shares the same mother, दोनों की माँ सेम है, हु इज ब्लैक, मतलब इन दोनों की माँ कौन है, ब्लैक है। हाउएवर, हालांकि because Morris father is white, Morris के जो पिता है वो व्हाइट है, his skin is far lighter than his brother, तो उसका स्किन कलर जो है ना वो लाइटर हो गया, हल्का हो गया, मतलब वो थोड़ा मॉरिस गोरा हो गया है। Having lived for a few years as a white man, मतलब अब कुछ समय तक व्हाइट मैन के रूप में रहने के बाद, Morris returns to the coloured section. Morris क्या होता है ना, कलर्ड सेक्शन में आ जाता है, मतलब कुछ दिन तक मॉरिस व्हाइट है ना तो व्हाइट लोगों के साथ रहता है, जो एरिया व्हाइट लोगों के लिए बना गया है ना उस एरिया में रहता है, लेकिन फिर कलर्ड सेक्शन में आ जाता है। Of the Port of Elizabeth, Port of Elizabeth में आ जाता है टू लिव विथ जैकरिया, किसके साथ, जैकरिया के साथ रहने के लिए, अपने काले वाले भाई के साथ रहने के लिए। Together they inhabited a small run down shack, दोनों एक साथ मिलके मतलब रहते हैं एक छोटे से झोपड़ी में, सेक यानी झोपड़ी भी होता है। दैट मॉरिस मेंटेन, जिसको कि मेंटेन मतलब देखभाल जो करता है वो मॉरिस करता है। While Zachariah works as a gate keeper, जबकि जैकरिया जो है वो एक गेट कीपर के रूप में काम करता है, गेट कीपर जो गेट पे खड़ा रहता है ना उसके रूप में काम करता है। एट ए पार्क, एक पार्क के। His job is to prevent black people from entering the park. उसका जो जॉब था जैकरिया का वह था क्या कि वह ना काले लोगों को उस पार्क में प्रवेश करने से रोकेगा। He comes back every evening, वह हर शाम वापस आता था with foot sores, foot sores यानी पाँव में घाव के साथ। जैकरिया जो है पूरा दिन काम करने के बाद पाँव में घाव के साथ हर शाम वापस आता था। From standing for long hours, मतलब लंबे टाइम तक पार्क के बाहर गेट कीपर के रूप में खड़े होने के बाद उसके पैर में ना मतलब घाव हो जाता था, प्रॉब्लम हो जाता था, तो उस प्रॉब्लम के साथ डेली जैकरिया घर आता था। Morris does not want to work in the predominantly black neighbourhood. Morris जो है उस ब्लैक नेबरहुड मतलब उसके आसपास सारे ब्लैक लोग रहते हैं, तो वैसे नेबरहुड में आस पड़ोस में काम नहीं करना चाहता है of Port Elizabeth, Port Elizabeth के, बिकॉज क्योंकि as a man who looks white, क्योंकि एक मैन के रूप में जो उजला दिखता है, he fears he will not fit in it, उसको डर रहता है कि वह इसमें फिट हो नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे सारे काले लोग हैं, ऐसे में मॉरिस का व्हाइट होना और सबके बीच में निकल के काम करना, तो मॉरिस को कहीं ना कहीं डर है कि वो फिट नहीं हो पाएगा इन सब चीज में, इसलिए मॉरिस जो है बाहर जाके काम नहीं करता है, वो घर ही संभालता है। He is content to keep the house clean, उसका जो काम है वो है हाउस को क्लीन रखना, कुक द मिल्स, भोजन पकाना, prepare hot water for Jack, Jack के लिए गरम गरम पानी मतलब तैयार रखना, क्योंकि जैक के पाँव में मतलब रोज कुछ ना प्रॉब्लम हो जाता था, तो उसके लिए वो गर्म पानी भी तैयार रखता है। And also save money for their फ्यूचर और मतलब ये क्या करता है मॉरिस फ्यूचर के लिए भी पैसे बचाता है to buy a small farm, ताकि आगे जाके एक छोटा सा फार्म खरीद सके फॉर देमसेल्फ, खुद के लिए, and live on their own, और उसमें मतलब खुद का फार्म होगा तो उसमें अच्छे से रह पाएगा। तो ये सब सोच के मॉरिस और जैक जो है एक साथ रहते हैं। Zachariah carries on a pen pal relationship with a white girl named Ethel. अब एक व्हाइट गर्ल है, उजली लड़की है, सफेद जो स्किन टोन वाली लड़की है, उसके साथ ना जैकरिया का रिलेशनशिप हो जाता है पेन पाल वाला रिलेशनशिप। पेन पाल रिलेशनशिप क्या होता है ना, जिसमें हम लोग ना लेटर्स के थ्रू बात करते हैं, मतलब एक दूसरे को जान नहीं रहे हैं। मतलब एथल भी जैकरिया को लेटर लिखती थी और जैकरिया भी एथल को जवाब में लेटर लिखता था, तो दोनों के बीच में वही लेटर्स वाला प्यार था, दोनों एक दूसरे से मिले नहीं थे, देखे नहीं थे। Who does not know he is black, मतलब एथल को ये तक पता नहीं था कि जैकरिया जो है वो ब्लैक है, काला दिखता है। वाइल जबकि जैकरिया बिलीव्स, जैकरिया को ऐसा लगता है they can have a real in person relationship, कि उनका जो व्यक्तिगत रिलेशनशिप है वो वास्तविक हो सकता है। Maurice is far more cynical about the matter. Maurice जो है इस मैटर को लेके काफी निंदक है, मतलब उसको मतलब विश्वास नहीं है क्या कि जो इथेल है वो मान जाएगी काले मतलब जैकरिया से शादी करने के लिए। The very earliest apartheid laws, मतलब स्टार्टिंग में अपार्थाइड लॉज बनाया गया, कानून बनाया गया, पास्ड बाय साउथ अफ्रीका, जो कि पास किया गया साउथ अफ्रीका के द्वारा, where the prohibition of sexual relationship of any kind between two different races, मतलब दो अलग अलग रेसेस, it means दो अलग अलग नस्ल वाले के बीच में किसी भी तरीके का सेक्सुअल रिलेशनशिप नहीं होगा, ये भी नियम बनाया गया था अपार्थाइड एरा के टाइम, ठीक है। तो इस एरा के अगेंस्ट था जैकरिया और इथिल का relationship. Maurice is specially alarmed, Maurice जो स्पेशली यहाँ पे वार्न करता है, चेतावनी देता है, when he learns that, जब उसको पता चलता है कि the girl's brother is a police officer, कि गर्ल का जो भाई है वो पुलिस ऑफिसर है। मॉरिस मतलब पूरा अपने भाई को समझाने की कोशिश करता है। When the girl insist on visiting Port Elizabeth, अब जब गर्ल मतलब जोर देती है कि उसको पोर्ट एलिजाबेथ घूमने जाना है एंड मीटिंग जैकरिया, और जैकरिया से मिलना है, Maurice convince his brother, Maurice जो अपने ब्रदर को, अपने भाई को कन्विंस करने की कोशिश करता है that she will be horrified when she discovered he is a black man. वो बताता है कि लड़की जो है उसको काफी डर लग जाएगा जब उसको पता चलेगा कि जैकरिया एक ब्लैक मैन है, काला आदमी है। Zachariah allow Maurice to pose as him, Zachariah जो है यहाँ मॉरिस को अलाउ करता है कि मॉरिस उसकी जगह ले ले, to mitigate the risk of being arrested by the girl's brother, मतलब मिटिगेट it means कम करने के लिए इस रिस्क को कि कहीं उसके ब्रदर के द्वारा अरेस्ट ना कर लिया जाए जैकरिया को, इसलिए यहाँ पे जैकरिया मॉरिस को बोलता है कि तुम मेरी जगह उस लड़की से मिल लो। In preparation for the rendezvous, मतलब उस मिलन के प्रिपरेशन में Maurice buys that type of cloth, Maurice जो है उस तरीके के कपड़ा खरीदता है That a white man is likely to wear, जो कि वाइट मैन मोस्टली पहनते थे, spending the significant portion of the money, और इसी चक्कर में, मतलब उस कपड़ा को खरीदने के चक्कर में क्या होता है, ये लोग अपने पैसे का एक सिग्निफिकेंट, एक महत्वपूर्ण हिस्सा खर्च कर देते हैं। Zachariah had earn to buy a farm, जो कि जैकरिया कमाए हुए था फार्म को खरीदने के लिए। इन ए न्यू लेटर, अब एक नया लेटर आता है, द गर्ल एक्सप्लेन, उसमें गर्ल बताती है that she has changed her mind, कि वो अपना माइंड अब बदल चुकी है, and she will not visit Port Elizabeth, और वो अब वह पोर्ट एलिजाबेथ विजिट करने नहीं आ रही है। The two man release from fear, अब दोनों आदमी के जैकरिया और मॉरिस के अंदर से फियर खत्म होता है। इन द एंड, और अंत में Morris winds up his old alarm clock, Morris जो है अपना पुराना अलार्म क्लॉक बंद करता है। The one has use throughout the play, जिसका कि यूज वो पूरे प्ले के दौरान किया था, to remind himself of test such as, और खुद को मतलब रिमाइंड याद दिलाने के लिए कि फिक्सिंग जैकरिया फुटबाथ की, उसको जैकरिया का फुटबाथ मतलब फिक्स करना है, मतलब फुटबाथ के लिए वही गर्म पानी करना है, फिर प्रिपेयरिंग सपर मतलब भोजन बनाना है, तो ये सब रिमाइंड करवाने के लिए जो अलार्म वाला घड़ी रख रखा था तो उस घड़ी को यहाँ पे जो है मॉरिस बंद करता है। मॉरिस सेज, फिर मॉरिस कहता है अंत में, you see we are tied together Jack, मतलब यहाँ पे मॉरिस कहता है कि तुम देखे हम लोग एक साथ बंधे हुए हैं Jack. It is what they call the blood knot, और यह वह है जिसको कि वे blood knot मतलब खून का संबंध कहते हैं, खून का रिश्ता कहते हैं। द बॉन्ड बिटवीन ब्रदर्स मतलब दो भाइयों के बीच का रिश्ता। तो यहाँ पे जो है ये स्टोरी खत्म हो जाती है। अब आगे हम कंक्लूजन मेंशन कर रखे हैं, ठीक है। कंक्लूजन में है दस इस प्रकार एथॉल फुगर्ट्स प्ले जो the blood knot है explore the theme of race, identity, poverty, brotherhood, मतलब ये सारे थीम को दिखाती है throughout the story of two half brothers, दो हाफ ब्रदर्स, दो सौतेले भाइयों की कहानी के जरिए, लिविंग इन साउथ अफ्रीका, जो कि साउथ अफ्रीका में रह रहे हैं, during the apartheid era, apartheid era के time. Fugard's portrayal of the brothers poverty and struggle for survival, मतलब फुगर्ट जिस तरह से चित्रित करते हैं दोनों भाई के गरीबी को और उनके स्ट्रगल को, कि कैसे वो लोग सर्वाइव करने के लिए, जीवित रहने के लिए स्ट्रगल करते हैं, serve as a powerful reminder, वो एक हम लोग के लिए एक पावरफुल रिमाइंडर का काम करता है of the devastating effect of inequality and segregation, मतलब एक इनइक्वालिटी जो चल रहा था उस टाइम और सेग्रीगेशन था, तो उसका एक बड़ा ही खतरनाक, बड़ा ही डिवास्टेटिंग, it means निराशाजनक इफेक्ट दिखाता है ये चीज, ठीक है, उन लोग का जो दोनों भाइयों का स्ट्रगल, गरीबी, ये सब चीज। डिस्पाइट देयर हार्डशिप, उनकी कठिनाइयों के बावजूद, however Morris and Zachariah's bond, जो मॉरिस और जैकरिया का बॉन्ड है एज ब्रदर्स, ब्रदर्स मतलब भाई के रूप में, रिमेन्स अनब्रेकेबल, वह क्या होता है, अनब्रेकेबल रहता है, कभी टूटता नहीं है। Highlight the importance of familial love, और ये ना हाईलाइट करता है फैमिलियल लव को, मतलब पारिवारिक प्यार को दिखाता है, and support in time of hardship, मतलब कठिनाई के टाइम कैसे भाई, मतलब भाई का साथ देते हैं, परिवार, परिवार का साथ देता है, तो ये, ये चीज भी हम लोग को फैमिलियल लव भी देखने को मिलता है। ओवरऑल कुल मिलाकर the blood knot is a powerful and thought provoking play, जो blood knot है वो पावरफुल और थॉट प्रोवोकिंग प्ले है। That remind us, जो कि हम लोग को याद दिलाता है the ongoing struggle of racial justice and equality in South Africa and around the world. मतलब ये हम लोग को याद दिलाता है जो अफ्रीका और दुनिया भर में नस्लीय न्याय और समानता के लिए चल रहा जो संघर्ष था उसकी याद दिलाता है, ठीक है। ये जो प्ले है the blood knot, ठीक है। तो इस चीज के साथ जो है वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।